हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका IGNOU BABA में। I hope you are doing well. दोस्तों, इग्नू ने असाइनमेंट में एक बहुत बड़ा बदलाव किया है, बहुत कुछ नए अपडेट्स लाए गए हैं इग्नू की तरफ से असाइनमेंट में। तो आज की इस वीडियो में मैं इसी टॉपिक को अच्छे से डिटेल में बात करूंगा और कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से आपको समझाऊंगा हर एक चीज़ के बारे में। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियो होने वाली है क्योंकि इसमें आपका बहुत बड़ा डाउट्स क्लियर होने वाला है। सबसे पहला बदलाव है दोस्तों असाइनमेंट की वेबसाइट को लेकर। पहले नॉर्मली क्या होता था कि सभी प्रोग्राम्स के लिए, चाहे वो मास्टर डिग्री हो, bachelor degree, PG, diploma, diploma या सर्टिफिकेट या दूसरे एप्लीकेशन कोर्सेस हो, सभी के लिए जो असाइनमेंट की वेबसाइट थी एक सिंगल पेज था, वहीं पर सबके असाइनमेंट मतलब इग्नू के तरफ से पब्लिश किए जाते थे, डाले जाते थे और वहीं से स्टूडेंट को डाउनलोड करना होता था। ऐसे में स्टूडेंट्स को बहुत प्रॉब्लम आती थी असाइनमेंट ढूंढने में, ठीक है, क्योंकि एक साथ सभी का मिक्सअप रहता था उस पेज में। लेकिन अभी आप देख रहे हैं कि असाइनमेंट की वेबसाइट बहुत ही ज़्यादा नीट एंड क्लीन दिख रही है, फर्स्ट वाला पेज। अभी क्या है कि आप डायरेक्ट चूज़ कर सकते हो कि आपका कौन सा प्रोग्राम है। जैसे किसी का बैचलर डिग्री प्रोग्राम है तो वो direct bachelor degree program open कर सकता है, ठीक है। अगर किसी का यहाँ पर मतलब मास्टर डिग्री प्रोग्राम है तो वो direct master degree program open कर सकता है। लेकिन पहले क्या था, सभी प्रोग्राम्स एक में ही यहाँ पर मतलब पब्लिश होते थे, इग्नू की तरफ से अपलोड होते थे। तो पहला अपडेट तो ये है कि असाइनमेंट की वेबसाइट बहुत ही ज़्यादा सिंपल मतलब और अट्रैक्टिव हो गई है। यहाँ पर आपको प्रोग्राम वाइज असाइनमेंट देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब देखिए दूसरा अपडेट है दोस्तों असाइनमेंट को लेकर, यानी कि जो असाइनमेंट का सेशन है उसको लेकर। अभी तक इग्नू ने मतलब बहुत सारे कोर्सेस में दिसंबर 2022 और मतलब कि 2023 के जो कोर्सेस हैं या एडमिशन है उनके लिए असाइनमेंट को पब्लिश नहीं किया था। बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर हमने अभी जुलाई में एडमिशन लिया है तो हमें कौन से मतलब सेशन का असाइनमेंट बनाना है, क्योंकि हमारा तो सेशन अब मतलब जो एग्ज़ाम होगा वो टर्म एंड एग्ज़ाम दिसंबर में होगा, ठीक है। तो जब दिसंबर में होगा तो उसके लिए दिसंबर का असाइनमेंट बनाना पड़ेगा। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट जो नए स्टूडेंट है उनको ये नहीं पता है कि इग्नू का प्रोसीजर क्या रहता है असाइनमेंट और एडमिशन का। तो मैं आपको एक बार छोटे से ब्रीफ में समझा देता हूँ। जैसे ही मान लेते हैं कि यहाँ पर जो एडमिशन की बात करें तो इग्नू के दो सेशन है एडमिशन के, एक है जनवरी सेशन और दूसरा है जुलाई सेशन। ये तो हो गया एडमिशन के लिए। लेकिन जो एग्ज़ाम का सेशन है, दो सेमेस्टर में एग्ज़ाम होते हैं, हर साल दो सेमेस्टर के होते हैं। तो पहला सेमेस्टर जो होता है वो जून का होता है। तो जिन्होंने जनवरी में एडमिशन लिया है उनका उनको किस सेमेस्टर में एग्ज़ाम देना है, क्या कहते हैं, जून में। और जो नेक्स्ट मतलब जुलाई सेशन में जो एडमिशन लेंगे उनको किस में एग्ज़ाम देना है, दिसंबर सेशन में, ठीक है। तो ऐसे चलता है इग्नू का प्रोसीजर, यानी कि जून में एग्ज़ाम होते हैं और दिसंबर में एग्ज़ाम होते हैं। और मैं आपको बताऊं तो जो असाइनमेंट है वो सीधा लिंक रहता है एग्ज़ाम से। मतलब मान लीजिए कि आप जून का एग्ज़ाम दे रहे हो, जून सेशन का, चाहे वो किसी भी ईयर का हो, तो आपको असाइनमेंट भी उसी ईयर का, उसी मतलब सेशन का सबमिट करना है जून का, ठीक है। तो अब मान लेते हैं कि अभी नेक्स्ट एग्जाम होने वाला है दिसंबर का, तो आपको असाइनमेंट जो सबमिट करना है वो दिसंबर 2022 का सबमिट करना है। तो ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम ये आ रही थी क्योंकि इग्नू ने दिसंबर 2022 के बैचलर डिग्री प्रोग्राम्स के बहुत सारे असाइनमेंट को अपडेट नहीं किया था। लाइक जैसे मैं यहाँ बात करूँ तो बीए का, जैसे देखिए आप बैचलर डिग्री को ओपन करेंगे तो यहाँ पर बैचलर डिग्री के जितने भी कोर्सेस है इग्नू के वो आपको अवेलेबल होंगे। मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर बीए का कोर्स ले रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब बीए का मैंने ओपन किया है, तो इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है जुलाई 2022 जनवरी 2023, ठीक है। यानी कि जो ये असाइनमेंट अपडेट हुए हैं ये जुलाई 2022 सेशन में जिन्होंने एडमिशन लिया था उनके लिए भी ये मतलब एप्लीकेबल है, वो भी इसको मतलब यहाँ पर बना सकते हैं असाइनमेंट को और सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। और ये कितने मतलब कितने डेट तक वैलिड रहेगा, जनवरी 2023 तक वैलिड रहेगा, यानी इसमें आपका फॉल करता है दिसंबर 2022 का मतलब टर्म एंड एग्जाम। तो बिल्कुल जिन्होंने जुलाई 2022 में एडमिशन लिया है, ठीक है, वो इस असाइनमेंट को बना सकते हैं और सबमिट कर सकते हैं। असाइनमेंट से रिलेटेड कुछ और छोटी सी डिटेल है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, assignment one term end assignment for July 2022 session student. जिन्होंने जुलाई 2022 में एडमिशन लिया है उनको कब तक सबमिट करना है, यहाँ पर 31 मार्च, मतलब डेट ऑफ सबमिशन क्या है, 31 मार्च 2023 है, ठीक है। और जिन्होंने मतलब क्या कहते हैं कि जो इसमें 2023 में एडमिशन लेंगे, लेकिन अभी ऐसे स्टूडेंट आए नहीं है तो मैं यहाँ पर इसको ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा, लेकिन हाँ जुलाई 2022 के जो स्टूडेंट है उनको लास्ट सबमिशन कितना है, मतलब डेट ऑफ सबमिशन 31 मार्च 2023। अभी नहीं सबमिट करना है, अभी तो आपका सेशन चलेगा, अभी तो छः महीने आप पढ़ोगे तो फिर आपको एग्जाम देना है। तो इसकी इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर डेट क्या डिसाइड की गई है, 31 मार्च 2023, तो इसको ध्यान रखना है। और छोटी मोटी डिटेल है उसको ध्यान में रखना है, जैसे यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, असाइनमेंट बनाने से पहले ये सभी चीज़ें आपको फ्रंट पेज पर लिखना है। आपको enrolment number, name, address, course title, assignment number, study centre, date. Date जब सबमिट करने जाओगे उसी दिन लिखना, डेट को छोड़ दीजिए। ये सभी डिटेल आपको फिल करना होगा। इसके अलावा जो असाइनमेंट आपको बनाना है वो ए फोर साइज पेपर पे बनाना है, केयरफुली मतलब लिखना है सभी को अच्छे से, रेलेवेंट क्वेश्चन को यहाँ पर अटैम्प्ट करना है और उनको नीट एंड क्लीन तरीके से अपने हैंड राइटिंग में लिखना है। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि मतलब असाइनमेंट बनाते नहीं है, एन वक्त पे क्या करते हैं असाइनमेंट खरीदते हैं और उसको ही वो चेप कर मतलब सबमिट करने की कोशिश करते हैं। ऐसे में बहुत सारे दो मतलब स्टूडेंट्स को अच्छे मार्क्स नहीं मिलते हैं। लेकिन मैं फ्रेंड्स बताना चाहूँगा कि मैंने बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो इसके ऊपर बना रखा है कि कैसे फ्री में असाइनमेंट बनाएं, ठीक है, कैसे गूगल की हेल्प से सभी क्वेश्चंस को आप कैसे अटेम्प्ट कर पाओगे, इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है। इसके अलावा मैं यहाँ पर मतलब एक छोटा सा क्लू आपको ये भी दे देता हूँ कि जर्नली क्या है कि मतलब जितने भी आपके क्वेश्चंस होते हैं वो आपको गूगल पे मिल जाते हैं। लाइक देखिए मैं यहाँ पर एक सर्च करता हूँ, यहाँ पर क्या कहते हैं क्वेश्चन जिसमें लिखा हुआ है distinguish between literal meaning and extended meanings, ठीक है। तो आपने सिंपल क्या किया, कॉपी किया वहाँ से और इसको पेस्ट किया और यहाँ पर ओके किया, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है। रिजल्ट जो मिलेंगे यहाँ पर सबसे पहले आपको किसी और दूसरी वेबसाइट को ओपन नहीं करना है, ज़्यादातर आपको विजिट करना है कोरा, ठीक है। कोरा और दूसरी वेबसाइट एक बताऊं जो असाइनमेंट के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है वो है ब्रेनली, ठीक है। देखिए बी लिखते ही यहाँ पर आ गया ब्रेनली। ब्रेनली का यूज करके यहाँ पर देखिए सेम टू सेम क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे ब्रेनली पे जो सेम टू सेम आपको दिखेंगे कि जो यहाँ पर इग्नू ने क्वेश्चन पुट किया हुआ है वही सेम क्वेश्चन यहाँ पर ब्रेनली में आंसर में आपको मिलेगा, ठीक है। तो ऐस इन सब भी वेबसाइट का यूज करके आप अपने असाइनमेंट को बना सकते हो। और मैं आपको एक बहुत ही सिंपल बात बताऊं तो ये जो लोग हैं मतलब जो असाइनमेंट बेचते हैं मतलब बनाकर, मैं बताऊं तो वो खुद भी असाइनमेंट नहीं बनाते हैं, लिटरली बता रहा हूँ, ये मतलब कंफर्म न्यूज़ है और कंफर्म बात है, क्योंकि मुझे पता है वो लोग कैसे बनाते हैं, क्योंकि मैंने उनके असाइनमेंट देखे हैं। वो भी क्या करते हैं, सिंपली ऐसी वेबसाइट वेबसाइट से क्या करते हैं, कॉपी पेस्ट करते हैं या गूगल की हेल्प से क्या करते हैं वो आंसर ऐसी ढूंढ के लिखते हैं, ठीक है। लिखते भी नहीं है, मतलब वो अपने एक मतलब कॉपी पेस्ट करते हैं। जैसे देखिए विकीपीडिया में लिखा हुआ है लिटरल एंड फिगरेटिव लैंग्वेज, तो यहाँ से हमारे क्वेश्चन में क्या था, लिटरल मीनिंग बताना था, तो यहाँ से लिटरल उठा लेंगे। फिर कहीं दूसरे से मतलब जो ये दूसरा पार्ट है क्या है, एक्सटेंडेड मीनिंग, एक्सटेंडेड मीनिंग उठा लेंगे। तो ऐसे करके कोरा के हेल्प से वो भी ऐसी ही असाइनमेंट बनाते हैं। तो आप मतलब खुद थोड़ा मतलब अपने कॉमन सेंस का यूज करके फ्री में असाइनमेंट बना सकते हैं, पैसे खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये असाइनमेंट से लेकर एक छोटा सा अपडेट था। अपडेट ये है कि जनवरी 2022 सेशन के मतलब जो स्टूडेंट है उनके लिए असाइनमेंट अपडेट हो चुका है, जिन्होंने जुलाई 2022 में एडमिशन लिया है उनके लिए भी असाइनमेंट अपडेट हो चुका है। तो अब किसी का ये क्वेश्चन नहीं होगा कि सर हमने इस सेशन में एडमिशन लिया है तो हमें कौन सा असाइनमेंट बनाना है, क्योंकि अभी जो वेबसाइट पे असाइनमेंट अवेलेबल है वो लेटेस्ट है, वो इस साल के सभी स्टूडेंट बना सकते हैं। जिन्होंने मतलब यहाँ पर 21-22 वाले भी मतलब सेशन के असाइनमेंट अवेलेबल है, लेकिन 2022 वालों को इसको नहीं छूना है, ठीक है। अभी सिर्फ आपको कौन से असाइनमेंट बनाने हैं, मतलब जो 2022-2023 सेशन के हैं वो असाइनमेंट बनाने हैं जिन्होंने 2022 में एडमिशन लिया है। I hope दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा ये जो डिलेमा है, ये मतलब जो आपका कंसर्न था असाइनमेंट से लेकर। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.